हिंदी सिनेमा जगत में ऐसी कई एक्टरस हैं जिनकी दमदार एक्टिंग के जरीए आप उन सभी को जानते हैं वहीं आज की हमारी इस खास रिपोर्ट में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी खूबसुरत अदाकारा के बारे में जिन्होंने अपने बोल्ड सीन देखर ऐसी चर्चा बटोरी की सभी जगावो च्छा गई थी असी और नभे के दशक की फैमस मॉडल और एक्टरस सौनु वालिया जिहां आपको बता दें सौनु वालिया के बारे में तो काफी फैमस रही हैं वो अपने जमाने में 55 साल की हो चुकी हैं तो वहीं इनका जन्म हुआ था 19 फरवरी 1964 को डेली में एक पंजाबी परिवार में जन्मी थी सौनु वालिया तो वहीं आज हम आपको बताने जा रहे हैं उनकी जिन्दगी से जुड़ी कुछ दिल्चस्प बात हैं आखिरकार कहां पर हैं और कैसी जिन्दगी जी रही हैं हमारी इस रिपोर्ट में आप देखी रहे होंगे कि सौनु वालिया अब काफी हद तक बदल चुकी हैं लाइमलेट से दूर रहती हैं लेकिन आज भी उनकी स्माइल इतनी प्यारी है कि लोग आज भी उनकी स्माइल पर फिदा हो जाते हैं दरसल आप सभी को बता दें कि मॉडलिंग में जाने का फैसला उन्होंने खुद लिया पढ़ाई खत्मी की और सौनु वालिया ने मॉडलिंग में जाने का डिसीजन ले लिया उनकी personality को देखकर उन पर हरकोई फिदा हो जाता था और जल्द ही modeling की दुनिया में उन्होंने नाम भी कमा लिया इसके बाद सौनू ने Miss India competition में participate भी किया और साल 1985 का ताच अपने नाम कर लिया और यहां से वो काफी मश्यूर हो गए Miss India बनने के बाद सौनू को Bollywood से ओफर मिलने लगे थे सौनू साल 1988 में नजर आई सुपर हिट फिल्म खून भरी मांग में और इस फिल्म में रेखा के साथ वो नजर आई यहां पर एक और रेखा थी तो वहीं सौनू वालिया दोनों ही बेहत खुशुरत नजर आई थे इस फिल्म से पहचान मिल गई और उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग फिल्म फियर अवोर्ट से नवाजा गया इतना ही नहीं सौनू वालिया की एक्टिंग की सभी तारिफ भी करने लगे थे और यहां से धीरे-धीरे स्वानुवालियर सफलता की सीड़ी चरते हुई नजरा है वहीं आपको ये भी बता दें कि मिस इंडिया का खिताब एक और उन्होंने अपने नाम किया था तो वहीं बॉलिवोड इंडस्टी का रास्ता उनके लिए साफ-साफ खुल गया था और यहां से उन्हें शुरुआत हो गई थी फिल्मों के ओफर मिलने की यहां पर एक और उन्हें खून भरी मांग फिल्म में काम मिला तो वहीं दूसरी और वो लगातार कई फिल्मों में च्छाती हुई नजरा है लेकिन धीरे धीरे फिल्म इंडर्स्टी से बूद दूर होती हुई भी नजराएं जिहां आपको बता दें कि सौनुवालिया ने कई फिल्मों में काम किया लेकिन फिल्मों में उन्हें कोई खास पहचान नहीं मिल पा रही थी जिसके बाद उन्होंने फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था लेकिन इसके बाद उन्होंने इंडर्स्टी को छोड़ शादी करने का फैसला कर लिया इसके बाद उन्होंने NRI सूरे प्रकास से शादी कर अपना घर बसाया लेकिन सूरे प्रकास का निधन हो गया और ये दोर बेहदी दर्दनाग था उनके लिए उन्होंने दूश्री शादी के लिए NRI फिल्म प्रोडियूसर प्रताप सिंग से की और अब वे यूएस में रहती हैं और उनकी एक लड़की भी है अपनी फैमिली के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से जिन्दगी जी रही है वहीं आपको ये भी बता दें कि सौनु वालिया एक बार फिर से चर्चा में आई और जब वो चर्चा में आई तो फिर से वो देखनों को मिरी बता दें आपको कि जब एक्टरस सौनु वालिया के साथ छेड़ चार की गई उन्हों ने इसके खिलाफ मुंबई के बंगुर नागर पुलिस इस्टेशन में एफाईयर दर्च करवाई और सौनु ने अपनी शिकायत को भी बताया कि कोई अंजान शक्स उन्हें कई दिनों से मोबाईल पर आपत्ती जनक वीडियोज भेज रहे हैं और ऐसे में एक्टरस काफी परिशान हो गई और मुंबई के मलाड में वो रहा करती थी उस वक्त ये मामला पुलिस के पास उन्होंने दर्च करवाया वहीं सौनू के मताबिक ये भी सामने आया कि कोई शक्स उन्हें फौन करके कुछ भी बाते करता है जो कि वो से सुन नहीं पाती है साथ ही वीडियोज भी सेंड करता है वो करीब एक हफते से ये सब कर रहा था तब सौनू ने परिशान होकर पुलिस दे शिकायत की वहीं आपको ये भी बता दें सौनू का ये भी कहना था कि मैं काफी समय से सेकेंड हैंड कार खरीदना चाहती थी और इसी बीच इस डीलर से मेरी मुलाकात हुई और उन्होंने कहा कि उसके पात साल 2012 से 2993 सीसी की BMW कार है जिस कार का मालिक 20 लाक रुपे में उसे बेचना चाहता है ऐसे मैं सौनू कार का इस्तमाल करना चाहती थी तो वहीं उसकी सर्विसिंग भी कराना चाहती थी जिसके चलते उन्होंने कार को लेकर सर्विस सेंटर पर भेजा था और उन्हें पता चला कि 2993 सी और इसके बाद उन्होंने डीलर के खिलाफ शिकायद भी दर्ज कराई तो इस तरीके से सौनुवालिया लगातार विवादों में घिरती हुई नजर आए लेकिन आज के दौर में सौनुवालिया कितनी बदल चुकी है यह आप हमारी इस रिपोर्ट में देखी रहे होंगे ए कि वज़े से वो काफी चर्चा में रही एक ठगी का खुलासा तो दूसरा उनके साथ छेड़ खाने वाला यहां पर सौनुवालिया को लेकर तमाम ऐसी खबरें सामने आने लगी लेकिन फिलहाल सौनुवालिया लगातार लाइम लाइट से दूर है और अपने पत्ती के कहते हैं सौनुवालिया को लेकर या आप हमारे कॉमेंट सेक्सन में बता सकते हैं फिलहाल के लिए हम चलते हैं तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस से प्राणिशी की रिपोर्ट